पॉमेग्रेड यानि अनार एक अनार सौ बिमार ये कहावत तो आपने सुनी ही होगी ये कहावत अपने आप में अनार के गुरों को बयान करने में सक्षम है जी हाँ, ठीक समझा आपने अनार का फल हमें सेहतमन रखने के साथ साथ हमारी बहुत सी बिमारियों का इलाज भी है अनार का पूरा ट्री यानी बाग, लीज, स्टैंज, बर्ड, रेंग, प्रूड, फ्लार्ड, सब रोगों को ठीक करने के लिए इस्तेमाल किये जाते हैं सो कह सकते हैं कि ये एक ऐसी दवाई है जो हर कोई बड़े सवाज से लेता है वैसे भी मोतियों जैसे लाल-लाल रंग के दिखने वाले ये दाने इसको अकरशित नहीं करते हैं तो आईए जानते हैं इसके असंख्य गुनों के बारे में जिसके कारण इसे पर फूर्ट भी कहा जाता है इसमें वाईटामिन A, वाईटामिन C, वाईटामिन E और फॉलिक एसिद पाया जाता है इसमें एंटी आक्सिडेंट्स, एंटी वाईरल, एंटी ट्यूमर प्रॉपर्टीस होती है Mostly लोग अनार को दानों की फॉर्म में या जूस की फॉर्म में लेते हैं अनार का जूस रेगुलर्ली लेने से स्टरीर में खून का बहाब ठीक रहता है क्योंकि अनार खून को पतला कर क्लॉट्स नहीं बनने लेता है इसकी इसी प्रॉपरटी के कारण स्ट्रोक और हार्ट अटैक का खत्रा कम होता है अनार में पावफूल एंटी आक्सीडेंट्स होते हैं जो हमारी आर्ट्रीस की वाल्ड को फ्री रेडिकल्स के कारण होने वाले डैमेज से बचाते हैं बैक कुलस्टर को कम करते हैं जिससे हमारा दिल सुरक्षित रहता है। और भी बढ़िया बात ये है कि अनार खाने से जोडों के दर्द से राहत नहीती है। ये काटले जिसे आम भाषा में गुटनों की ग्रीस कहा जाता है उसे नुकसान पहुचाने वाले एंजाइम्स को बनने से रूपता है। ये एंजाइम्स बॉडी में कनेक्टिव टिशू को डैमेज कर जोडों के दर्द को बढ़ावा देते हैं। लेकिन अनार खाने से या अनार का रस पीने से ये कनेक्टिव टिशूस ठीक रहते हैं। दर्द और सूजन में अराम मिलता है यानि स्वाग का स्वाग और बीमारी से भी छुटका रहते हैं। पामी रेनेट इस वेरी गुड़ एपिटाइसर। ये फाइबर रिच होने के कारण हमारे डाइजस्टिव सिस्टम को ठीक रखता है। अनार का जूस पीने से डायरिया और डैसेंट्री से राहत तो मिलती ही है लेकिन ये अलसर के ट्रीटमेंट में भी बहुत फाइदा है। अनार में पाई जाने वाले फ्लावनाइट्स कैंसर सेल को नश्ट करने में सक्षम हैं। पर्टिकुलर्ली प्रोस्टेट कैंसर, लंग कैंसर, स्कीन कैंसर और ब्रेस्ट कैंसर जो लोग ऑल्लेटीन का ट्रीटमेंट ले रहे हैं उन्हें अनार का जूस जरूर लेना चाहिए। उन्हें कैंसर सेल से लडने में मदद मिलेगी। पर्मिग्रेनेट्स और रिच इन आयरन, इन्हें खाने से ब्लड में हमगलोबिन बढ़ता है। वाइटामिन सी अच्छी मात्रा में होने के कारण इम्यून सिस्टम स्ट्रॉंग होता है और इंफेक्शन से होने वाली बिमारियों से बच्चाब रहता है। जिन लोगों का इम्यून सिस्टम बीक होता है वो बहुत जल्दी बिमार होते हैं। इसे लोगों को रेगुलरली अनार खाना चाहिए। गले के दर्द और इरिटेशन से अराम पाने के लिए भी अनार फाइदे मन्द है। अनार ब्लड प्रिशर को लो करने में मदद करता है। अनार के जूस में एंटी बेक्टीरियल और एंटी वाइरल प्रॉफर्टीज के कारण ये हमारे दांतों को फ्लाग से बचा कर बहुत सारी ओरल प्रॉब्लम से हमारा बचा करता है। मार्केट से मिलने वाले मौथवर्ट से कहीं एफेक्टिव है अनार का जूस और वो भी नाच्टीर। अनार प्रेगनेंट लेडिस के लिए भी बहुत बड़ी आप्चन है। यह एक ऐसा फल है जो मा और बच्चा दोनों के लिए नुट्रिशियस भी है और सेफ भी इसमें आईरन और वाइटामिन सी दोनों होते हैं। अक्सर दिरिंग प्रेगनेंसी आईरन की कभी हो जाती है जिसके कारण बेबी की ओवराल हैल्थ में असर पड़ता है। इसलिए आईरन सप्लिमेंट्स लेने ही पड़ते हैं। ऐसे में अनार को अपनी डाइट में शामिल जरूर करना चाहिए। फामिग्रेड जूस हेल्फ इंप्रूविंग मेमरी और इसमें पाये जाने वाला वाइटामिन C बॉड़ी में आईरन को अब्जॉब कराने में मदद करता है। किसे भी फिजिकल एक्टिविटी या वर्काउट से पहले अगर आप अनार खा लेते हो या अनार का जूस पी लेते हो तो आपको थकार नहीं होगी आपकी एफिशेंसी बढ़ेगी और परफॉर्मेंस भी बढ़िया। डाइबेटेक्स को अकसर लाइफ की लास्टेजिस पे हार्ट प्रॉब्लम्स के चांसिज बढ़ जाते हैं। लेकिन अनार में शूगर के साथ साथ पारफुल एंटी आक्सिडेंट्स भी हैं जो हार्ट रिलेक्टिड प्रॉब्लम्स से बचा सकते हैं। अगर इसे मॉडरेट क्वाटिटी में खाऊ साथ में मेडिसन मीलो और एक्सरसाइस और वाक में रेगुलर रहो। बालों का तूटना बढ़ रहा हो तो अनार का जूस नियमित रूप से पीने से फायदा हो सकता है। यह स्कैर्प में ब्लड सर्कुलेशन को इंप्रूव कर बालों की जड़ों को मजबूती देकर हेल्थी रखता है। अनार जो गुनों की खान है यह हमारी स्किन प्रोटेक्शन में कैसे पीछे रह सकता है। इसके पारफुल एंटी आक्सिarta हमारे सकिन को फ्री रैडिकल के डेमेज से बचाते हैं। यह फ़्ल हमारे सकिन सेल्स की लाइफ को इंप्रूव कर हमारे सकिन को फ traff्न में देता है। जिसके कारण wrinkles और fine lines से बचाब रहता है और aging का process slow होता है अनार जूसेज एक्सिलेंट skin moisturizer अनार के बीच का तेल बहुत बढ़िया है for dry skin यह हमारे skin pores के अंदर तक जाकर skin को नमी और ताज़गी देखा है इसके बीच को crush करके dead skin cells को निकालने के लिए यूज किया जा सकता है वैसे तो अनार सब के लिए safe ही है लेकिन जो लोग high blood pressure की medicine लेते हैं हो सकता है अनार खाने से उनका BP कुछ अधिक drop कर जाए क्योंकि अनार से blood pressure low होता है so they should be careful अनार खृत्ते समय इस बात का ध्यान रखें कि वो अकार में गोल हो और वजन में भारी हो क्योंकि भारी fruit अधिक juicy होता है उन पे किसी तरह के दाग धंपे ना हो आप इने cool, dark, dry paste पे एक महीने के लिए store कर सकते हैं और अगर आप refrigerator में रखते हैं आप एक साल के लिए भी रख सकते हैं so cool में लाकर कह सकते हैं कि ये फ़र जल्दी खराब होने वाले फ़रों में से नहीं है इसलिए आप इसे अधिक quantity में लाकर store कर सकते हैं और रोज उसको खाते हुए इसका लूथ उटाते हुए अपनी जिंदगी को मस जी सकते हैं stay healthy, stay blessed